आदरणीय चक्रवर्ती शर्मा जी, भाई हमारे नौजवान संघर्षशील साथी भाई बलराम दांगी जी, हमारे भाई बिल्लू हुड्डा जी, जयदीप धनखड़ जी, बलराज, आज के हमारे कार्यक्रम के मुख्य आयोजक जो रोहतक शहर से प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदस्य भी के रूप में जो आज पीसीसी के मेंबर भी हैं और मेरे बचपन के दोस्त और बचपन के सुख दुख के साथी हमारे भाई बलराज बल्ले जी, हमारे भाई हमारे आदरणीय प्रधान जी बलवान सिंह पांचाल जी, हमारे प्रधान जी लोकेंद्र फोगाट जी, सतबीर जांगड़ा जी, किशनलाल पांचाल जी, राम कुमार जी, हमारे गुलशन इस्पिरानी जी पार्षद, कदम सिंह अलावत जी पार्षद, बीवी भावरा जी, मोनू शर्मा जी, देवेंद्र भारत, जगत सिंह काला जी, हेमंत बख्शी जी, कुलदीप केडी जी, जितेंद्र जांगड़ा जी, आजाद सिंह आजाद सिंह दांगी जी जो गोहाना पांचाल समाज से के प्रधान हैं, हमारे भाई सुरेंद्र बत्रा जी पूर्व पार्षद, टिंचू सचदेवा जी, प्रदीप गुलिया जी, कमलेश पांचाल जी, कलावती पांचाल जी, राकेश सैनी जी, हमारे अजय भाटी जी, अशोक मैना जी, योगेंद्र बोस जी, हुकमचंद पांचाल जी, अजीत हमारे अजीत सिंह पांचाल जी, मैनपाल सिंह सिंह पांचाल जी, विजेंद्र सिंह पांचाल जी, सुरेंद्र जी हमारे महासचिव, राज सिंह पांचाल जी कोषाध्यक्ष, मोहनलाल पांचाल जी, महेंद्र सिंह जी, सज्जन सिंह जी, मामराज स्वामी जी, गीता भारती जी, राजकुमार पांचाल जी, रमेश पांचाल जी, वजीर सिंह जी, सुरेंद्र पांचाल जी, डॉक्टर अशोक जांगड़ा जी, सुनीता जी और सभी, ये जो नाम सभी, किसी का नाम अगर रह भी गया हो तो सभी पिता तुल्य मेरे बुजुर्ग, नौजवान साथी, मातृशक्ति, आप लोग बहुत देर से बैठे हैं, बहुत लंबा ये कार्यक्रम चला और स्वागत समारोह का कार्यक्रम इतना लंबा, मैं समझता हूं कि कि काफी देर से आप लोग बैठे हैं, तो मैं ज्यादा समय या लंबी बात या लंबा भाषण मैं समझता हूं आज उसकी आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले तो मैं सभी आयोजकों को अपनी तरफ से बहुत बहुत सभी आयोजकों का आभार प्रकट करना चाहता हूं, उनको बधाई देना चाहता हूं और आप सब जो यहाँ पे आज उपस्थित हैं आप सबको भी मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। आज ये जो इतना आयोजन यहाँ पर भगवान श्री विश्वकर्मा जी महाराज की पूजा आयोजन यहाँ पे करने का काम हुआ, इतने भव्य रूप से इसको मनाने का काम हुआ है, इसके लिए सभी आयोजकों को भी बधाई और जो उपस्थित सभी लोग यहाँ आप सबको मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। इतने बड़े इतने बड़े स्तर पे यहाँ इसका जो आयोजन आज हुआ है, क्योंकि हमारे ये एक सृष्टि का नियम है कि नींव जितनी गहरी होगी उतनी ऊंची इमारत जाएगी। तो जो जो देश जो देश, जो समाज, जो अपने धर्म, संस्कृति, संस्कारों को याद रखते हैं वो ऊपर जाते हैं। और हम हमारा दायित्व है कि हम अपनी अगली पीढ़ी को अपने धर्म, अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति के संस्कार अगली पीढ़ी को सौंप के जाएं और वो संस्कार सौंप के जाएं, उनमें इस तरह के आयोजन का अपने आप एक महत्व हो जाता है। आज हम पूजा कर रहे हैं भगवान श्री विश्वकर्मा जी महाराज के दरबार में, और ऐसी पूजा याचना के अवसर पर इतनी बड़ी संख्या में एक ऐसा भव्य आयोजन हो तो मैं समझता हूं अगली पीढ़ी को हम अपने अपनी संस्कृति, धर्म, संस्कारों के प्रति अगली पीढ़ी में एक जागृति भी ले आने की हम साथ साथ के साथ कार्य करते हैं। और इसीलिए मैं सारे आयोजकों का बहुत बहुत इस अवसर पर मैं आभार व्यक्त करता हूं और आप सबसे मिलकर, आप सबके साथ मिलकर यही प्रार्थना करते हैं, भगवान विश्वकर्मा जी इस सृष्टि के रचयिता, इस सृष्टि के शिल्पकार, उनके दरबार में हम ये प्रार्थना करते हैं। भगवान श्री राम, कल दिवाली थी, उनके दरबार में प्रार्थना करते हैं कि हे भगवान, आपका आशीर्वाद हमारे रोहतक पे बरसे, हमारे प्रदेश हरियाणा पे बरसे, हमारे देश पे बरसे और भारतवर्ष की तरक्की हो, भारतवर्ष खुशहाल हो, आने वाला समय, अगला भविष्य, हमारी अगली पीढ़ी का भविष्य बहुत अच्छा हो, सारे दुख तकलीफ कष्ट हर व्यक्ति के घर से भगवान हरे और हर व्यक्ति को खुशा खुशहाली और खुशियां दे। ऐसे हम आज मिलके भगवान के द्वार में ये प्रार्थना कर रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है, मुझसे पहले बहुत सी बातें कही गई और इस अवसर पर भगवान से हम ये भी प्रार्थना करते हैं, भगवान विश्वकर्मा जी महाराज के दरबार में हम ये भी हम प्रार्थना करते हैं कि भगवान आपका आशीर्वाद हम सब पे बरसे और हमारे इस इलाके पे, हरियाणा प्रदेश पे भी बरसे और वो खोई हुई रफ्तार विकास की वापस आए, वो विकास का पहिया रोहतक में भी घूमे और पूरे हरियाणा प्रदेश में भी उसी रफ्तार से घूमे, ताकि विकास की तरफ हमारी अगली पीढ़ी आगे जा सके, अच्छा भविष्य हो सके। मैं समझता हूं कि आज थोड़ा थोड़ी बात रोहतक के बारे में, थोड़ी हरियाणा के बारे में और थोड़ी अपने समाज के बारे में मैं जरूर, क्योंकि ये जो बातें आई मैं उनके बारे में अपना अपने दो शब्द भी मैं जरूर कहना चाहूंगा। ये सही है। सबसे पहले जहां तक रोहतक की बात है, बड़े लंबे के समय के बाद अपने इलाके में अपने इलाके के एक बेटे को अवसर मिला हुड्डा साहब के रूप में, मुख्यमंत्री के रूप में। दो हज़ार चार में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी। उससे पहले रोहतक की क्या परिस्थिति होती थी बड़े बुजुर्गों को आप सबको याद होगा। अवसर मिला, जब राज हमारे इलाके में आए तो प्रयास किया ये इलाका आगे जाए, विकास कार्यों की तरफ आगे बढ़े। दो हज़ार चौदह में जब वो कहीं और राज चला गया, बीजेपी की सरकार बनी, तो विकास की वो रफ्तार वहीं रुक गई, विकास कार्य हुए नहीं। मैं उदाहरण देना चाहता हूं, जब दस वर्ष आपकी सरकार थी, कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, आपके आशीर्वाद से मुझे यहां से लोकसभा क्षेत्र में एक सांसद के रूप में आपने अवसर दिया था। उस समय केवल शिक्षा क्षेत्र में देखें तो रोहतक लोकसभा क्षेत्र में चार नई यूनिवर्सिटी बनी, अठारह कॉलेज बने सरकारी कॉलेज, अठारह सरकारी I T I बनी, आठ पॉलिटेक्निक अलग अलग बनी, दो केंद्रीय विद्यालय भारत सरकार से, दो इंजीनियरिंग कॉलेज हरियाणा सरकार से, और एक सौ बीस खेल के स्टेडियम अलग अलग जगह गांव में और बड़े शहर की बात हो। और इसके अलावा पांच राष्ट्रीय स्तर के संस्थान, चाहे एम्स हो, चाहे I T I हो, चाहे एम्स हो, चाहे आई I T हो, चाहे आई I am रोहतक हो, चाहे एफ डी डी I हो, चाहे I H M. दुर्भाग्य की बात यह है, मैं स्कूलों का तो जिक्र भी नहीं कर रहा, और सैकड़ों की संख्या में नए स्कूल बने अलग अलग गांव में, शहरों में। दुख की बात यह है कि इस सरकार में, बीजेपी की सरकार साढ़े नौ साल हो गए, ये जो यूनिवर्सिटी बनी थी, यूनिवर्सिटियां बनी थी, जो I T I, AIIMS, I I M, college, polytechnic, I T I, ये अगली पीढ़ी के भविष्य को दिशा देने के कार्य में थी। दुर्भाग्य की बात है कि साढ़े नौ साल की भाजपा सरकार में एक नई यूनिवर्सिटी या कॉलेज या I T I, polytechnic तो दूर की बात है, कोई एक नया सरकारी स्कूल भी रोहतक लोकसभा क्षेत्र में साढ़े नौ साल में नया स्कूल इस सरकार में बनाने, इस बात का दुख है। क्योंकि शिक्षा शिक्षा को के विस्तार को रोकना नहीं चाहिए। कम ज्यादा रफ्तार हो सकती है, मगर शिक्षा के विस्तार को नहीं रोकना चाहिए। इसी तरीके से स्वास्थ्य की बात है, उस समय सुपर स्पेशलिटी के निजी और प्राइवेट क्षेत्र के कुल मिलाकर चार अस्पताल बने। एम्स टू की बात हो, नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट की बात हो, पी जी आई रोहतक के विस्तार की बात हो, महाराजा अग्रसेन की बात हो, और अड़सठ नए अस्पताल उस समय इस क्षेत्र के अंदर खुले थे। रेल की लाइन दो सौ तीस किलोमीटर रेल की लाइन बिछी थी, रोहतक झज्जर रेवाड़ी से जुड़ा था, और रोहतक महम हांसी की रेल की लाइन का अंतिम चरण में काम पहुंच गया था, जो दस साल के बाद भी आज भी वो रेल की लाइन में ट्रायल रन हो रहा है। दस साल के बाद भी जमीन एक्वायर हो चुकी थी, केवल इनको रेल की लाइन पूरी करानी थी। इसी रूप से चाहे मेट्रो बहादुरगढ़ तक पहुंची थी उस समय, अब साढ़े नौ साल से साखोल से आगे बहादुरगढ़ एक खंबा भी साढ़े नौ साल में मेट्रो का आगे नहीं पहुंच पाया।
चाहे वो रेल की लाइन दो सौ तीस किलोमीटर इस क्षेत्र में उस समय रेल की लाइन बिछी हो, चाहे मेट्रो पच्चीस किलोमीटर बहादुरगढ़ तक मेट्रो पहुंची हो, साढ़े नौ साल में ना एक इंच रेल की लाइन बिछी, ना एक खंबा मेट्रो आगे बढ़ा। चाहे उस समय चार बड़े औद्योगिक क्षेत्र इस, इस क्षेत्र में लगे हों, चाहे I am T रोहतक जिसमें एशियन पेंट मारुति आई, चाहे फुटवेयर पार्क बहादुरगढ़ हो, चाहे थर्मल के कारखाने और जी झज्जर के पास झाड़ली खानपुड़े खान थर्मल कारखाने लगे हों, चाहे बादली और बादशाह के पास एम ई टी रिलायंस आई हो। देश का देश चाहे पैना पैनासोनिक हो, चाहे योकोहामा हो, चाहे मारुति हो, एशियन पेंट हो, मैं समझता हूं देश विदेश का कोई ऐसा मल्टीनेशनल कंपनी कोई ऐसी नहीं होगी जो उस समय इस क्षेत्र में नहीं आए। दुख की बात यह है वो आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन साढ़े नौ साल में एक भी कोई इंडस्ट्री एक नहीं आई। साढ़े नौ साल बहुत बड़ा समय होता है, एक भी कोई शिक्षा का संस्थान नहीं बना, एक कोई जो है अस्पताल नया नहीं बना, कोई एक इंच मेट्रो आगे नहीं आई, कोई एक नया औद्योगिक क्षेत्र इस क्षेत्र में नहीं लगा। वो सारी बात आपके सामने है। आज ये हम इस अवसर पर भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं और ये संकल्प ले रहे हैं, ये विकास का पहिया फिर घूमेगा, दोबारा से यूनिवर्सिटियां भी आएंगी, दोबारा से औद्योगिक क्षेत्र भी आएंगे, दोबारा से नेशनल हाईवे में विस्तार भी होगा, सड़कों में विस्तार भी होगा। जो एयरपोर्ट हमारा महम में आना था जो चला गया नोएडा में, वो एयरपोर्ट भी वापस लेके आएंगे और बहादुरगढ़ से मेट्रो रोहतक भी लेके आएंगे। हम संकल्प कर रहे हैं विकास का पहिया फिर घूमे हमारे क्षेत्र में, ताकि आने वाला समय, आगे वाला समय हम अगली अपनी पीढ़ी को एक उज्जवल भविष्य दे सके, जो कल्पना आपने हमने मिलकर करी थी। और ऐसे ही हरियाणा की बात, जहां तक हरियाणा प्रदेश की बात है, जो प्रदेश दो हज़ार चौदह से पहले विकास के मापदंडों में आगे माना जाता था। देश में अगर बात आती थी प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति निवेश, विकास दर की, तो हरियाणा देश में नंबर एक पे माना जाता था। दस वर्ष में आपस में कभी कोई जो है आपस में ना कभी किसी का कोई टकराव हुआ, ना दस वर्ष में कोई किसी वर्ग को, ना व्यापारी को, ना कर्मचारी को, ना किसान को, ना मजदूर को, किसी वर्ग को कोई धरना नहीं देना पड़ा। आज भी हम देख रहे हैं सफाई कर्मचारी को धरना तो आज भी चल रहा है, लेकिन दस वर्ष में ना किसी को धरना देना पड़ा, ना आंदोलन हुए, और आपस में भाईचारे खुशहाली से प्रदेश आगे बढ़ा। उसके बाद दो हज़ार चौदह में बी जे पी की सरकार आई, अच्छे दिनों का वायदा था, हरियाणा में सरकार बनी। जो प्रदेश हरियाणा देश में विकास में नंबर एक होता था, इन साढ़े नौ साल में केवल रोहतक ही नहीं पीछे गया, हरियाणा प्रदेश भी देश में विकास में जो नंबर एक होता था, आज विकास में तो सत्रहवें अठारहवें पायदान पे चला गया। नंबर एक अगर पहुंच गया तो बेरोजगारी में देश में नंबर एक पे आज हरियाणा पहुंच गया। दिल्ली के तीन तरफ बसा हरियाणा, दिल्ली के तीन तरफ बसा हरियाणा, जो देश में रोजगार में नंबर एक होना चाहिए था, आज हर घर में एक शिक्षित नौजवान बेरोजगारी की फौज खड़ी हो गई। स्थिति ऐसी आ गई आज नौजवान, अभी तेरह हजार ग्रुप डी की पोस्ट आई जिसमें चौदह लाख बच्चों ने फॉर्म भरा। चौदह लाख बच्चों में से बताया गया कि आठ लाख बच्चों के ने ऐसा लिखा कि उनके घर में कोई सरकारी नौकरी नहीं है। इतनी बड़ी बेरोजगारी की संख्या, क्योंकि ना तो प्राइवेट में उस हिसाब से रोजगार दिलवा पाई सरकार क्योंकि इंडस्ट्री नहीं आई, और ना ही सरकारी क्षेत्र के अंदर उस रूप से रोजगार दिलवा पाई क्योंकि सरकारी क्षेत्र के अंदर रोजगार तो समाप्त किए जा रहे हैं, या तो पोस्ट खत्म की जा रही हैं, बड़े उद्योगपति समूहों को रेलवे, पोर्ट, एयरपोर्ट सौंपे जा रहे हैं बड़े स्तर पर, या हरियाणा प्रदेश जैसी प्रदेश में हरियाणा कौशल निगम सरकार ले आई जिसमें बिना आरक्षण के रोजगार बैकडोर से कच्ची नौकरियां दी जा रही हैं, या अग्निपथ जैसी योजना केंद्र सरकार ले आई जिसमें फौज की नौकरी भी चार साल के बाद बिना पेंशन के वापिस आ जाओ तो सरकार। जो उसके बाद एक के बाद एक भर्ती घोटाले, पेपर लीक घोटाले, देश में सबसे ज्यादा भर्ती घोटाले एच पी एस सी के दफ्तरों में करोड़ों रुपए की बरामदगी, फिर भी एक दो जो लिस्ट आई, दुर्भाग्य की बात यह है इसके बाद भी जो लिस्टें आती हैं सरकार की उसमें हरियाणा से ज्यादा हरियाणा के बाहर के नौजवानों को लिस्ट में नंबर मिलता है। एस डी ओ की लिस्ट आई दो हज़ार उन्नीस में, अस्सी में से अठहत्तर बाहर के लगाए, दो हरियाणा के। एस डी ओ इलेक्ट्रिकल की लिस्ट आई दो हज़ार इक्कीस में, निन्यानवे में से सतहत्तर बाहर के और बाईस हरियाणा के। अभी असिस्टेंट प्रोफेसर टेक्निकल टेक्निकल की लिस्ट आई, एक सौ छप्पन में से एक सौ तीन बाहर के नौजवानों को अवसर मिला और हरियाणा के केवल तिरपन बच्चों को उसमें स्थान मिला। पूरे पांच साल में एक भर्ती करते हैं। अभी जैसे चुनाव से पहले, पिछली बार भी चुनाव से पहले भर्ती करी, अब भी चुनाव से पहले एक भर्ती निकाल के, और पांच साल हरियाणा के नौजवान को आज देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी का, बेरोजगारी कहीं डिप्रेशन, कहीं नौजवान डिप्रेशन, कहीं नशे की बात आती है, कहीं अपराध की बात आती है, और कहीं घर बार बेच के विदेश में आज खास तौर पर उत्तर हरियाणा का नौजवान जाने पे विवश आज हम देख रहे हैं। ऐसी स्थिति पैदा कर दी। एक तरफ बेरोजगारी, दूसरी तरफ महंगाई। कहते थे बहुत हुई महंगाई की मार अब की बार बी जे पी सरकार, लेकिन आज महंगाई ने हर घर का बजट बिगाड़ दिया। डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस का सिलेंडर जो हमारे समय चार सौ होता था, आज वो सिलेंडर ग्यारह सौ पे पहुंच गया। डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस का सिलेंडर देश में सबसे महंगा, हरियाणा में बच्चों की स्कूल की फीस और सबसे महंगी बिजली आज देश में हरियाणा में ऐसी ही स्थिति आ गई। और ऊपर से जो है भ्रष्टाचार, लूट की छूट बच गई बी जे पी और जे जे पी। पिछली बार ये सरकार लोग नहीं चाहते थे, इनका पचहत्तर पार का नारा जरूर था दो हज़ार उन्नीस में खट्टर साहब का, लेकिन लोगों ने उस नारे नारे को अस्वीकार किया और बी जे पी की चालीस पे आंकड़ा रोक दिया। मात्र उनतालीस सौ वोटों का फर्क बी जे पी और कांग्रेस के बीच में, उनतालीस सौ वोट कांग्रेस की ज्यादा आती पिछले चुनाव में दो हज़ार उन्नीस में, तो कांग्रेस की छत्तीस और बी जे पी की पैंतीस सीट आती। लेकिन एक पार्टी आई, जे जे पी पार्टी, दुष्यंत चौटाला की, जो कहते थे बी जे पी करो जमुना पार, खट्टर साहब कहते थे पचहत्तर पार, एक कहता था पचहत्तर पार, दूसरा कहा जमुना पार। इलेक्शन का नतीजा आते ही दोनों बन गए पक्के यार।
और हरियाणा बना दी भ्रष्ट सरकार, हरियाणा में ऐसी बना दी भ्रष्ट सरकार, अपने भ्रष्टाचार की छूट, महकमे लूट ली, महकमे इस बात पे बांटे गए कि महकमों से कौन कितना लूटता है, शराब का महकमा किसके पास, एक्साइज का महकमा किसके पास, और ये सारी लिस्ट तो हमारे पास भी अधूरी होगी। आप संपर्क करें, दादा गौतम इनके विधायक हैं, जे जे पी के, दुष्यंत चौटाला जी की पार्टी के विधायक हैं, उनका बयान आ गया कि भाई ये सरकार में महकमे बट गए, खोपर बढ़ गया और खोपर एक लाई जीमने लग रहा है, एक लाई जीमने लग रहा है, बयान आया उनका। या तो भ्रष्टाचार की वो पोल खोलेंगे या भ्रष्टाचार की रही कसी कोल पोल अरविंद शर्मा जी बता देंगे, जिनका बयान आया पहरावर में कि भाई ये ऐसी स्थिति आ गई कि रोहतक के एक पूर्व मंत्री तीन सौ करोड़ रुपए आए थे अमृत योजना में, और भाई कौन सा ठेकेदार है, कौन सा क्या है, बोला लिस्ट मेरे पास है, पूर्व मंत्री की जांच। ये स्थिति आज भ्रष्टाचार में हरियाणा की पटरी को इन्होंने विकास की पटरी से उतार दिया। भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, महंगाई, ये स्थिति बन गई हरियाणा में। तो आज हम ये भी संकल्प ले रहे हैं, आज हम ये भी संकल्प लेते हैं कि अगली अगले भगवान श्री विश्वकर्मा जी महाराज की अगले पूजन तक, अगली दिवाली तक हरियाणा में ऐसी सरकार आए, हरियाणा में दोबारा से विकास का पहिया घूमे, ऐसी सरकार आए जो इस महंगाई के कवच, महंगाई की कमर तोड़ने का काम करे। और जैसा कि कांग्रेस पार्टी की कर्नाटक और हिमाचल की सरकार में हुआ है, हरियाणा में सरकार ऐसी बने तीन सौ यूनिट बिजली उपभोक्ता को फ्री बिजली देने का काम करे। ये हम संकल्प लेते हैं, हम संकल्प लेते हैं हरियाणा में एक ऐसी सरकार बने, राजस्थान की अशोक गहलोत जी की सरकार की तर्ज पे हरियाणा में भी पांच सौ रुपए सिलेंडर दिलवाने का काम करे, कांग्रेस पार्टी की सरकार बने। अगली दिवाली और अगली जो है अगली दिवाली तक हरियाणा में हम संकल्प लेते हैं कि हरियाणा में एक ऐसी सरकार बने जो कर्मचारियों को ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ दिलाने का काम करे। और हम ऐसी हम संकल्प लेते हैं हरियाणा के अंदर ऐसी सरकार बने जो बड़े बुजुर्गों को, जिनके साथ धोखा हो गया, जिनको बोला था इक्यावन सौ पेंशन, बोला हमारा समझौता हो रहा है हम इक्यावन सौ पेंशन देंगे, लेकिन इक्यावन सौ पेंशन नहीं आए, केवल धोखा मिला। साढ़े चार साढ़े चार सालों में, छह महीने बाद चुनाव है। हरियाणा में ऐसी सरकार बने जो बड़े बुजुर्गों के साथ किए गए धोखे का जो है हिसाब किताब बराबर करे और देश में सर्वाधिक छह हजार बुढ़ापा पेंशन अगली एक नवंबर से हरियाणा के अंदर बड़े बुजुर्गों को दिलवाने का काम करे। हरियाणा में ऐसी सरकार आए जो सौ गज के प्लॉट का फैसला था, एस सी वर्ग के हमारे भाई, बैकवर्ड के हमारे भाई, छत्तीस बिरादरी गरीब परिवार, बी सी ए के हमारे भाई जिसमें शामिल किए गए थे, चार लाख परिवारों को सौ सौ गज के प्लॉट हरियाणा मिले थे, लेकिन इस सरकार ने वो स्कीम समाप्त कर दी, एक नया प्लॉट किसी को दिया नहीं।
जब से कांग्रेस सरकार गई है, और जहां प्लॉट थे वहां पे ना विकास कार्य कराए, ना कब्जे दिलाए, ना कोई उनमें कॉलोनियों का विकास कराया। एक ऐसी सरकार आए अगले एक नवंबर तक, अगले हरियाणा दिवस तक, हरियाणा में अगली दिवाली तक, अगली विश्वकर्मा पूजन दिवस तक ऐसी सरकार बने। सौ गज की प्लॉट की स्कीम दोबारा शुरू हो, जो वंचित परिवार रह गए थे उनको सौ गज के प्लॉट मिले और उन सौ गज के प्लॉट पे दो कमरे के सरकारी सहायता से इंदिरा आवास योजना में मकान बनवाने के गरीब आदमी को देने का काम करें। आज हम ये संकल्प ले रहे हैं और हम संकल्प ले रहे हैं जो आज बहुत सी बातें अपने समाज से जुड़ी बहुत सी बातें आई, आपने सही कहा, उस समय क्लास वन क्लास टू में जो जो है और बी सी ए समाज के लिए क्लास वन और क्लास टू के अंदर रिजर्वेशन नहीं थी। जब कांग्रेस सरकार बनी, हुड्डा साहब के हाथ में कलम आई तो पंद्रह प्रतिशत टोटल रिजर्वेशन और दस प्रतिशत पहली बार देश में अगर बी सी ए समाज के लिए reservation class one class two में हुई तो हुड्डा साहब के हाथ से कांग्रेस पार्टी के समय जो है हरियाणा के अंदर। तो ऐसी सरकार आए जिसने पंद्रह प्रतिशत तक भी किया था, इन्होंने साढ़े नौ साल तक इसको बढ़ाने का काम नहीं किया। हम कहना चाहते हैं सरकार को, या तो आप बढ़ाओ, नहीं तो पंद्रह परसेंट भी हमने किया था बी सी ए समाज को, पहले भी हमने क्लास वन क्लास टू में रिजर्वेशन देने का काम किया था, आगे भी इस पंद्रह प्रतिशत को आगे भी बढ़ाने का काम हम करेंगे जब हमें अवसर मिलेगा हरियाणा में। हम कहना चाहते हैं सरकार को। और ऐसे ही मैं समझता हूं बहुत सी बातें, ये बैकवर्ड निगम के बैकवर्ड निगम के तीन सौ करोड़ के कर्जा माफी की योजना आई थी और बैकवर्ड निगम में मगर जो इंटरेस्ट है जो इंटरेस्ट है उस पर ब्याज का प्रतिशत हाई है। और ये पीछे कोऑपरेटिव किसान के लिए जो कोऑपरेटिव का कर्जा है उसमें हमारी सरकार के समय भी और पूरे देश में भी शून्य प्रतिशत तक कई प्रदेशों ने देने का काम किया था। हरियाणा में बैकवर्ड निगम के भी इसी प्रतिशत पे बैकवर्ड निगम में भी लोन मिले, ये हम आने वाले समय में करने का काम करेंगे हरियाणा के अंदर। और एक और बात जो मेरे नोटिस में लाई कि जो हमारे समय राजीव गांधी बीमा योजना थी, मजदूर यानी कि जो अपना जो है किसान या मजदूर खेत में काम करे, चाहे वो किसान हो या मजदूर हो, उसको अगर खेत में काम करते हुए अगर हो जाए तो पांच लाख की उसमें बीमा योजना में प्रावधान है। इन्होंने तो बढ़ाया नहीं साढ़े नौ साल में, मगर जो शिल्पकार कोई अपना जो है कोई कामगार कोई अपना काम करते हुए वो इसमें योजना में शामिल नहीं थे, केवल मजदूर और किसान इस योजना में शामिल थे। तो भाई ये कामगार को भी उस योजना में शामिल करते हुए भाई इस बीमा योजना में कोई अब जो है ताकि ये भी वो भी और ये भी सही है। ये जो एक बात आपने रखी है मांग पत्र के माध्यम से, एक बात आपने रखी कि भाई कास्ट सेंसस हो, देश में भी कास्ट सेंसस हो, और कांग्रेस पार्टी ने देश में ये मांग इसकी मांग करी है, देश में कास्ट सेंसस जरूरी है। क्यों जरूरी है एक देश में कास्ट सेंसस? क्योंकि बहुत से ऐसे वर्ग हैं जिसमें बी सी ए समाज प्रमुख ऐसा वर्ग है जिनकी संख्या अगर पूरे देश में देखी जाए तो ये बहुसंख्यक बल वर्ग है, चाहे हमारे प्रदेश में देखी जाए, मगर एक विधानसभा क्षेत्र में उतनी संख्या नहीं होती, लेकिन अगर सभी विधानसभा क्षेत्रों में अगर आप जोड़ के देखें तो बी सी ए समाज वो समाज है जो मूल बैकवर्ड समाज वो समाज है, वो बहुसंख्यक वर्ग है। बाकी बाकी बहुत से समाजों से संख्या बल ज्यादा होती है अगर सारी ज... तो ये इसीलिए कास्ट सेंसस जरूरी है कि जो है अपना सच सच सामने आए और संख्या के अनुसार अधिकार मिले। और आपको याद होगा जब ये महिला आरक्षण लेके आई थी सरकार की, भाई आने वाले समय में जो लोकसभा के अंदर हम सीटों के अंदर जो है वो करेंगे, तो उस महिला आरक्षण पे मैं के साथ साथ मैंने कहा कि अगर इसको बदलने की अगर बात आ रही है हम स्वागत करते हैं, महिलाओं का भी हो, लेकिन साथ ही साथ बी सी ए समाज के लिए भी सीटें रिजर्व की जाए ये लोकसभा के अंदर, राज्यसभा के अंदर, राज्यसभा तो तो राज्य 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 राज्यसभा में आपने देखा होगा कि मैं इस पे कट मोशन लेके आया था। राज्यसभा में किसी ने अगर टी वी देखी हो जिस दिन महिला आरक्षण आ रहा था, तो मैंने कहा आप मैं ये पता है सारी जो है हमारी जो है हमारी बहन कमलेश जी, कलावती जी और हमारे ये उस समय तो राज्यसभा के अंदर मैं इसमें कट मोशन लेके आया। मैंने कहा भाई बी सी ए समाज क्योंकि इतना बहुसंख्यक समाज, लेकिन उतने विधानसभाओं लोकसभाओं के अंदर प्रतिनिधित्व इसलिए नहीं मिला क्योंकि एक एक जो है एक विधानसभा में उतनी संख्या नहीं, मगर अगर सारा का देखा जाए तो मैंने कहा भाई इस बात को भी जैसे आप महिला आरक्षण लेके आए हैं, मैं इसको भी साथ आप करने का काम करें। तो ये लड़ाई जो है वहां पे पार्लियामेंट के अंदर हम लेके आए और इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे। मैं कांग्रेस पार्टी से के अंदर भी पार्टी से राष्ट्रीय स्तर पे, जैसे मैं धन्यवाद करता हूं राहुल गांधी जी ने कास्ट सेंसस पे जो है एक राष्ट्रीय स्तर पे कहा है कि भाई ये कास्ट सेंसस कराया जाए। दुख की बात यह है कि बी जे पी ने रिजेक्ट कर दिया और प्रधानमंत्री जी ने कहा इसकी जरूरत नहीं है, मगर जरूरत है ताकि संख्या के अनुसार सबको उनका अधिकार मिले, हर वर्ग को उसका अधिकार मिले, आवश्यक आवश्यक है। तो जो है उनका धन्यवाद करते हैं और उनके उनसे जो ये बी सी ए समाज को अधिकार देने की बात है, ये भी कांग्रेस में राष्ट्रीय स्तर पे हम हम लेके आए। इस बात के लिए भी मैं स्वयं राहुल जी से मैं भी आग्रह करूंगा और अपने ओर से मैं पूरा जो है इसके लिए प्रयास करूंगा। और
जय जय।
और भाई और भाई अगले और अगले और आज अंत में हम ये प्रार्थना करते हैं, आज हम ये प्रार्थना करते हैं भगवान श्री विश्वकर्मा जी महाराज के दरबार में, भगवान श्री राम के दरबार में, कि हरियाणा में अगली एक नवंबर तक ऐसी सरकार आए जिसमें भाई हर एक हर भाई दूसरे भाई से गले मिले, आपस में प्यार हो, प्रेम हो और खुशहाली से देश में हरियाणा को सबसे आगे लेके जाने का संकल्प एक साथ हर जो है सा, सारे मिलके संकल्प करें। तो ये आज वो करते हैं। पिछली बार थोड़ी बहुत कसर रह गई थी, मुझे विश्वास है कि अपने समाज का पूरा आशीर्वाद और पूरा साथ मिलेगा। इस बार हरियाणा के अंदर बदलाव तय है, मुझे पूरा विश्वास है। और आज जो ये इतना भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया और इतने लंबे समय मैं अपने भाई और मेरे बचपन के दोस्त भाई बलराज को, भाई बलराज बल्ले जी को मैं बहुत बहुत बधाई। जब मैं स्कूल के अंदर मैं स्कूल के अंदर स्टूडेंट था, उस समय राजनीति का कोई वो नहीं था और मेरे को पढ़ाई का ज्यादा शौक था। उस समय एक इलेक्शन में ये हुआ कि भाई जो है हुड्डा साहब इलेक्शन लड़ रहे थे, तो बोला भाई आप जो है थोड़ी सी आ, भाई इलेक्शन का टाइम है, थोड़ी थोड़े दिन आपकी छुट्टी करा देते हैं, आप थोड़ा सा जो है थोड़ी सी वो करना। तो जो है बल्ले जी के साथ का, के साथ जो है ये आए, मम्मी ने कहा कि भाई आप दोनों जाओ और आप थोड़ा सा जो है कई कॉलोनियों में आप जाने का काम करो। इनको याद होगा, शीलू भी बैठा है, वो भी था, तीन चार हम तो हम तीन चार साथी थे, हम तीन चार साथी थे। आज से बहुत बहुत वर्ष हो गए मैं समझता हूँ बहुत। तो ये जो है तो मैं अपने भाई को आज मैं उस दिन को याद करता हूँ कि जो है उस समय से हमारा जो एक और पूरी टीम आपको भी बधाई देता हूँ, आज वो दिन याद आ गया मुझे। तो आप और पूरी सारे आयोजकों को अपनी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं देते, देते हुए आखिर में आप सब हम सब मिलके जो है इस जयकारे में शामिल होंगे और उसके बाद जो आगे का कार्यक्रम है तो इस जयकारे में मगर अच्छे से जो है कस के जितने भी बच्चे हैं खास तौर पे सारे कस के अपना मुट्ठी भींच के और जयकारा ऐसा हो कि भाई पूरे देश के अंदर, भारतवर्ष के अंदर आपकी आवाज पहुंचे। बोलो भगवान श्री विश्वकर्मा जी महाराज की
जय
बोलो भगवान श्री विश्वकर्मा जी महाराज की।
जय।
बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।
भाई दीपेंद्र हुड्डा की एम पी साहब है बच्चे ये।
भाई एक नारा और लाना है, भावी मुख्यमंत्री दीपेंद्र हुड्डा की।
ओहो, एक बात रह गई थी, एक बात रह गई थी कि जो अपनी जो सामुदायिक के भवन है जो अपना बन रहा है, इसमें अब तक जो है अल, अलग अलग समय मिलाकर बता रहे थे बल्ले जी कि आपसे अलग अलग हमने टोटल सैंतीस लाख अब तक इसमें लिए हैं, लेकिन इसकी थोड़ी सी और तो सैंतीस लाख लिए इसमें थोड़ी और इसमें आवश्यकता है।
भाई प्रसाद ले।
तो भाई आज क्योंकि सांसद कोटा है और बाकी तो अपना जो है सरकार में तो नहीं है, विपक्ष में है। विपक्ष में भी पंद्रह एम पी हरियाणा से, दस लोकसभा, पांच राज्यसभा, चौदह बी जे पी में है, एक अकेला विपक्ष में हूं। अपनी तरफ से फिर भी जो है मैं प्रयास कर रहा हूं, लेकिन अपने सांसद कोटे से मैं इक्कीस लाख की आज इसमें अपना जो।